Hello and welcome to VYSH IAS, my name is Ishi and इस वीडियो से हम एक अगेन नया चैप्टर शुरू करने वाले हैं। सो, इस वीडियो में हमें ये पढ़ना है the Mauryan dynasty, Mauryan empire, वो पावर के ऊपर कैसे आया, मौर्यन एम्पायर कैसे बना। अब आप पूछोगे कि ये पिछले वाले चैप्टर में महाजनपद पढ़ते पढ़ते मौर्यन पे कहाँ से आ गए? वो इसलिए आ गए क्योंकि मगध के अंदर जो सबसे बड़ा पावरफुल एम्पायर बना है वो मौर्यन एम्पायर ही था। मैं एक बार कनेक्ट करवाती हूँ, हमने बहुत सारी चीज़ें पढ़ चुके हैं हम लोग, और अगर वो वीडियोस नहीं देखा है, वो क्लासेस नहीं अटेंड करी है, प्लीज़ जाके वीडियोस देख के आइए, अदरवाइज़ ये वीडियो किसी काम की नहीं है, ठीक है। तो हमने प्री हिस्ट्रिक एज देख लिया है, मतलब स्टोन एज वगैरह। फिर उसके बाद इंडस वैली सिविलाइजेशन देखा है हमने, उसके बाद वैदिक पीरियड, लेटर वैदिक पीरियड, उसके कंटेम्प्रेरी में megalith period, and after that megalith के बाद में जनपद महाजनपद कैसे बने, न्यू क्वेश्चंस एंड आइडियाज़ कैसे उभर के आए, हमने ये सब देख लिया। उसके बाद से हमें, हमें पढ़ना है मौर्यन एम्पायर के बारे में। ना उसी पिछले वाले लेक्चर में हमने देखा था कि जो महाजनपद थे ना वो सिक्सटीन स्टेट्स उभर के आए थे, उनमें से जो एक महाजनपद था वो काफ़ी सर्वाइव कर जाएगा लॉन्ग टाइम तक, मतलब लॉन्ग पीरियड तक। तो वो महाजनपद कौन सा था? वो था, वो मगध था, ठीक है। तो आ, मगध काफ़ी स्ट्रांग होगा तो काफ़ी लॉन्ग टाइम तक, लॉन्ग टर्म में सर्वाइव कर पाएगा। तो आप देखोगे जो मगध के अं-, अंदर में जो सबसे पहला और सबसे बड़ा जो एम्पायर बना ना वो मौर्यन एम्पायर था। That is why हमें यहाँ पे मौर्यन एम्पायर को कवर करना है। बेसिकली ये अशोक के बारे में चैप्टर है, बट हल्का सा मैं बैकग्राउंड बताते चलूँगी। उससे पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन एज यूजुअल, जो भी एस्पिरेंट सीरियस होकर के यूपीएससी की प्रिपरेशन करना चाहते हैं वो यहाँ पे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर हमारे वाइस सर को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। सी सारे वीडियोस फ्री में मिल रहे हैं, ऊपर से ट्वेंटी फाउंडेशन वीडियोस जो मैं गारंटी देती हूँ यूपीएससी को क्लियर करने में बहुत हेल्पफुल होंगी अगर आपने सीरियसली इन ट्वेंटी वीडियोस को देख लिया तो। वन टू वन मेंटरशिप है, कोई ग्रुप वगैरह बना है नहीं, जाके कांटेक्ट कर लो, नहीं पसंद आएगा उसके बाद बाद में देखेंगे। सो कांटेक्ट करने में कुछ जा थोड़ी रहा है। So what are you waiting for, just go and contact him. आगे चलते हैं। आप देखोगे कि यहाँ पे ना अशोक के बारे में बात की गई है, तो मैं थोड़ा सा पहले उसका बैकग्राउंड बता देती हूँ, बैकग्राउंड क्या रहा होगा। सी जो हमारा मौर्यन एम्पायर है ना उसके दो जगह से एविडेंसेस मिलते हैं। ऐसा नहीं कि दो ही जगह से मिलते हैं, बहुत सारे आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज भी हैं, बट मेन अगर बात करी जाए ना तो ये दो जगह से मिलती है। The one is अर्थशास्त्र, जिसको हमारे चाणक्य जी या फिर कौटिल्य आप कह सकते हैं, उन्होंने लिखी थी। अब बहुत लोगों को कन्फ्यूजन होता है ना कि चाणक्य और कौटिल्य अलग अलग थे या फिर एक थे, तो ऐसे कोई क्लैरिटी वगैरह है नहीं, बट बहुत सारे लोगों का मानना है कि ये एक ही पर्सन थे, इसीलिए हम भी यहाँ पे एक ही प्रेफर करेंगे। तो पहला जो एविडेंस मिलता है वो चाणक्य या फिर कौटिल्य के अर्थशास्त्र से मिलता है। Now second one is ना मेगास्थनीज की एक बुक हुआ करती थी इंडिका, जिसको मेगास्थनीज ने लिखी है। अब ये मेगास्थनीज कौन था? तो मेगास्थनीज एक सेल्यूकस निकोटर करके एक किंग था, उनका एम्बेसडर था। ये लोग ग्रीक्स थे, तो ग्रीक किंग था सेल्यूकस निकोटर, उनका ये एम्बेसडर था मेगास्थनीज। तो ये इनको मौर्यन के मौर्यास के कोर्ट में भेजा गया था। उसके बाद ये आके यहीं पे रहे एंड इन्होंने अपनी एक बुक लिखी इंडिका, तो वहाँ पे इन्होंने काफ़ी कुछ बताया इनके बारे में।
ना आप देखोगे ना जब मौर्यन एम्पायर जब चंद्रगुप्त मौर्य जब शास, शा, शासन किए ना तब वो गद्दी पे आए उसके बाद में आप देखोगे कि अलेक्जेंडर जो था अलेक्जेंडर द ग्रेट जिसको वर्ल्ड कॉन्कर करने का बहुत शौक था मतलब दुनिया पे राज करना था उसको तो उसने अटैक किया बट ये लोग इतने ज़्यादा पावरफुल थे ना कि इनको जो नॉर्थ वेस्ट वाला एरिया है उधर से जो अलेक्जेंडर था ना उनको अंदर आने नहीं दिए लोग। तो वो कुछ दिन तक वहीं वहीं पे घूमते रहे आसपास फिर उसके बाद अपने एरिया में चले गए वापस। और जब वो गए ना तो अपना एक you can say एक मिनिस्टर आप कह सकते हो या फिर एक किंग मतलब किंग तो वो नहीं था सेल्यूकस निकोटर बट वो बाद में किंग हो गया। अब अगर कोई किसी एक एरिया में किसी एक इंसान को बोल के जा रहा है कि यहाँ पे आप देखो ये इतना आपका आप इतना रूल करना तो बेसिकली तो किंग तो वही है ना उस एरिया का ठीक है। तो उन्होंने सेल्यूकस निकोटर को यहाँ पे बैठा दिया एंड सेल्यूकस निकोटर का ही आप देखोगे तो जो मेगास्थनीज है वो एम्बेसडर हुआ करता था। आई बात समझ में ये रहा इसका हिस्ट्री एंड थोड़ा सा मतलब बैकग्राउंड। और उसके बाद आप देखोगे कि चंद्रगुप्त मौर्य जो है वो इस बहुत बड़े जो एम्पायर है मौर्यन एम्पायर उसके फाउंडर हैं ठीक है। एंड जो चंद्रगुप्त मौर्य किसके हेल्प से बनते हैं फाउंडर मौर्यन एम्पायर के तो वो चाणक्य के हेल्प से बनते हैं ठीक है। इसके पीछे कहानी है जो आप हायर क्लासेस में पढ़ोगे ठीक है। तो Chanakya Chandragupta was supported by a wise man named Chanakya और कौटिल्य जिसने अर्थशास्त्र लिखी थी ठीक है। नो सी महाजनपद में एंड मौर्यन एम्पायर में क्या डिफरेंस था पता है? महाजनपद का जो पावर था जो बाउंड्री था वो लिमिटेड था and you will see Mauryan empire कहाँ तक फैला है। एक सेकेंड आप देखोगे सी मौर्यन एम्पायर जितने रेड रेड डॉट्स दिख रहे हैं ना इधर भी इधर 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 पूरा ये सारा का सारा मौर्यन एम्पायर फैला हुआ है। आपको एक नेम याद होना चाहिए मैं मैप में कुछ लोकेशंस दिखाती हूँ। सी ये बहुत ही स्ट्रैटेजिक लोकेशन हुआ करती थी। देखो पाटलिपुत्र इधर है ये वाला एरिया उज्जैन आपका इधर है एंड तक्षशिला आप देखोगे तो वो इस साइड है ठीक है। तो ये जो इनकी बहुत बार कैपिटल भी शिफ्टिंग कैपिटल शिफ्टिंग भी इनका हुआ था मौर्यास का। तो वो कैपिटल शिफ्टिंग क्यों हुआ था? क्योंकि इनका जो कैपिटल था ना लाइक पाटलिपुत्र था एक टाइम पे एंड और भी सारे कैपिटल्स थे ठीक है। तक्षशिला हुआ उज्जैन हुआ तो ये सारी इन सब की ना लोकेशंस बहुत ही स्ट्रैटेजिक थी। That is when ये लोग कैपिटल शिफ्टिंग बहुत ज़्यादा किया करते थे। बहुत ज़्यादा तो नहीं किया बट हाँ जो भी किया उस कैपिटल की बहुत ही एक स्ट्रैटेजिक लोकेशन हुआ करती थी लाइक एग्रीकल्चर ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी ये सब देख वेख के किया करते थे वो लोग ठीक है। आगे चलते हैं। और यहाँ पे ना बहुत सारी सिटीज़ थी आप देखो ना मैंने अब अभी दिखाया इस मैप में आपकी बुक से ही लिया गया है and I am really sorry for that क्योंकि आपकी जो बुक है ना उसमें ब्लर दी गई है ये मैप तो यहाँ पे भी ब्लर ही टाइप का है तो मैं इसको जूम नहीं करने वाली हूँ आप बुक से देख लेना आपने। तो यहाँ पे जो बहुत सारी सिटीज़ थी ना, वहाँ पे बहुत टाइप के लोग रहा करते थे। बहुत type in the sense farmers भी थे, हर्डर्स भी थे, अलग अलग लैंग्वेजेस बोला करते थे। You know diverse empire जिसको आप कह सकते हो, डाइवर्सिटी हो जिसमें अलग अलग तरीके का खान पीन, अलग अलग तरीके का बात व्यवहार था उन लोगों का, ठीक है। तो वो different parts of the empire में वो लोग सेटल हो चुके थे, ठीक है। और उन लोग के ऑक्यूपेशंस भी बहुत अलग अलग हुआ करते थे। And now you will see जो जो सेवरल सिटीज़ थी ना, जो कि स्पेशली जो यहाँ पे ब्लैक डॉट्स में मार्क की हुई हैं, आप ज़रा ढूंढो इंपॉर्टेंट सिटीज़ यहाँ पे मैप में लिखा भी है। एक तो है पाटलिपुत्र दिख रहा है मुझे, एक तक्षशिला दिख रहा है, एक उज्जैन दिख रहा है। तो इन तीनों का इंपॉर्टेंस समझो। पाटलिपुत्र का तो अपने में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। यानी तो तक्षशिला था ना एक you know gateway to to north west including Central Asia. And see यहाँ पे जो ये तक्ष तक्षशिला है ना, मैं बार बार तक्षशिला बोल रही हूँ उसको, ये तक्षशिला है ना, ये नॉर्थ वेस्ट का गेटवे था। एंड you know ये उज्जैन है ना, ये इस वाले एरिया को एंड इस वाले एरिया को, मतलब ये बीच में आ रहा है ना उज्जैन, तो इन नॉर्थ एंड साउथ वाला जो एरिया है ना, इसको आपस में कनेक्ट करता है ये कौन, उज्जैन। एंड मैंने अभी बताया you will see कि बहुत अलग अलग टाइप के यहाँ पे लोग रहा करते थे, लाइक मर्चेंट ऑफिशियल्स भी थे, क्राफ्ट पर्सनस भी थे, ठीक है। आगे चलते हैं। अच्छा, आ, एक सवाल ये है कि जो महाजनपद से उनमें जो सिक्सटीन स्टेट्स आए थे उनमें सभी को पता है कि मगध थोड़ा सा इवॉल्व हुआ, ज़्यादा लॉन्ग टर्म में सर, में सर्वाइव हुआ, उसी के अंदर हमारा मौर्यन एम्पायर बना। तो मगध के टाइम पे इतना कंसोलिडेट नहीं हुआ था आ, इन लोग का पावर, मतलब एकदम एक लिमिटेड एरिया था, ठीक है। तो यहाँ पे मौर्यन मौर्यन रूलर्स ने क्या किया कि इनका जो एम्पायर था, इनका जो एरिया था वो इतना एक्सपैंड कर गया। You know what, मैंने पिछले वाले चैप्टर में मैंने बताया था, पिछले वाले लेक्चर में, कि ये लोग ना वो टैक्सेस लिया करते थे लोग। टैक्सेस लेने के तरीके भी चेंज हो चुके थे। क्या चेंज हो चुका था, मतलब कि ये लोग हर किसी से टैक्स लिया करते थे। ऐसा नहीं कि ज़बरदस्ती नहीं लिया करते थे कि वो नहीं दे रहे हैं टैक्स उनको मारो पीटो, ऐसा कुछ नहीं था उस टाइम पे। बट येस, फार्मर्स से जो भी बनता था वो फार्मर्स दे, दिया करता था, हर्डर से जो भी बनता था वो दिया करता था। टैक्सेस ज़रूरी नहीं है कि वो पैसे ही लें, पैसे जिनको देने वो तो दे देते थे। अभी जिनके पास पैसे नहीं है बट वो रॉ मटेरियल्स दे सकते हैं, वो उनके पास एनिमल है तो वो एनिमल से जो कुछ भी प्रोवाइड हो रहा है, मिल्क मीट वगैरह जो कुछ भी, तो वो दे सकते हैं। तो ऐसे ऐसे फॉर्म में ना टैक्सेस लिया करते थे लोग। एंड इनकी आर्मी आर्मी थी उस टाइम पे, तो आर्मी को भी मेंटेन करने के लिए उनको सैलरीज वगैरह देनी पड़ती थी। एंड आप देखोगे कि इसी वजह से ये एम्पायर दूसरे किंगडम से अलग था। एंड that is why ये जो एम्पायर था मौर्यन एम्पायर, इसने अपना जो एरिया था वो एक्सपेंड किया टैक्सेस कलेक्ट करके। मैंने बहुत पहले, मैंने बहुत ही पहले वाले लेक्चर में मैंने बताया था कि किसी भी एरिया को का जो एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसी होता है या फिर कोई भी एरिया जो आगे बढ़ रहा होता है, वो कैसा भी हो, बढ़ रहा है नहीं बढ़ रहा है, वो उसकी, उस एरिया की इकोनॉमी पे डिपेंड करती है, ठीक है। जैसी इकोनॉमी होगी वैसे आप चलोगे, ठीक है। बात करते हैं रूलिंग the empire में। देखो एम्पायर को रूल करना मतलब अभी इतना पूरा इंडिया उनके मतलब उनके अंडर में है, तो आप एक जगह से बैठ के ना हर एक चीज़ को नहीं कंट्रोल कर सकते हो। अगर आप चाहो कि मैं पाटलिपुत्र में बैठ करके पूरे इंडिया को कंट्रोल कर लूँ तो ऐसा नहीं हो पाना, ऐसा बिल्कुल इम्पॉसिबल है। तो ये लोग क्या करते थे, जो जो स्ट्रैटेजिक प्लेसेस हुआ करती थे ना, लाइक पाटलिपुत्र, तक्षशिला, उज्जैन, तो इन ये जो तीन थे ना, यहाँ पे डायरेक्ट एडमिनिस्ट्रेशन लिया किसने, जो चंद्रगुप्त मौर्य ने, ठीक है, या फिर आप कह सकते हो जो भी रूलर्स रहे वो इन एरियाज़ का जिनकी कैपिटल हुआ करती थी, स्पेशली ये तीन। अब तीन कैपिटल एक साथ नहीं हुआ करती थी, इन तीनों का इंपॉर्टेंस अलग अलग है। कैपिटल उनकी एक ही थी पाटलिपुत्र, जो उन्होंने बाद में चेंज किया था, तब जाके वो पाटलिपुत्र बनी थी। उसके पहले भी कैपिटल्स बहुत सारी रही थी, ठीक है। तो आ, आप देखोगे कि बाकी सारे जगह पे ना इन इन्होंने गवर्नर्स अपॉइंट किए थे, बट ये जो दो एरिया था ना, तक्षशिला, उज्जैन एंड पाटलिपुत्र, ये तीन एरिया, यहाँ पे जो चंद्रगुप्त मौर्य बोलो या फिर अशोका बोलो, इन लोगों ने ना डायरेक्ट एडमिनिस्ट्रेशन लिया। क्यों लिया मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया, कमेंट में बता दो क्यों लिया। सीरियस होकर के वीडियो देख रहे हो, थोड़ा सा एनालाइज करो और बताओ क्यों लिया। आप देखोगे जो अर्थशास्त्र है ना, अर्थशास्त्र में तो हमें बहुत सारी चीज़ें पता चलती हैं। मौर्यन एम्पायर के बारे में ना बिल्कुल एक डिटेल वर्जन दिया गया है अर्थशास्त्र में, एंड ऑफ कोर्स इंडिका में भी। यस, इंडिका में ऐसा डिटेल वर्जन दिया गया है। अर्थशास्त्र में आपको ये पता चलेगा ना कि मौर्यन एम्पायर की पॉलिटिकल सिचुएशन, स्पेशली इकोनॉमी के बारे में पता चलेगा अर्थ अर्थशास्त्र वाले बुक में। एंड अर्थशास्त्र किसने किसने लिखी थी आप वो भी बता दो कमेंट में, ठीक है। तो अर्थशास्त्र में आप देखोगे कि ये बताया गया है, जो मैंने बताया ना कि वो लोग टैक्सेस लिया करते थे। अब वो ज़रूरी नहीं कि वो टैक्सेस पैसे के ही फॉर्म में हो, हो सकता है किसी के वहाँ रॉ मटेरियल्स ज़्यादा होते हैं, हो सकता हो सकता है किसी के वहाँ स्टोन्स वगैरह ज़्यादा होती हों, हो सकता है किसी स्टेट में एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा हो, तो वो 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 सब लोग दिया करते थे लोग, एंड वो सब कुछ in the form of taxes दिया करते थे लोग। तो यहाँ पे वो बता रखा है कि जो नॉर्थ वेस्ट वाला एरिया था, यहाँ पे देखो आप, जो नॉर्थ वेस्ट वाला एरिया था वो ब्लैंकेट्स के लिए इंपॉर्टेंट था। जो साउथ वाला एरिया था, जो साउथ में आप चले जाओगे वो स्वर्णगिरी वगैरह वगैरह ये इन सब एरिया में, तो वो गोल्ड एंड प्रीशियस स्टोन के लिए जाना जा, जाता था, ठीक है। आगे चलते हैं, अब बात करते हैं Ashoka a unique ruler, you know the most famous ruler, बहुत बहुत बेहतरीन थे ये मॉडर्न रूरल रूलर। यस, मैं ना बार बार कंफ्यूज जाती हूँ, रूलर को कुछ और ही बोल देती हूँ। तो ये अशोका ना बहुत ही unique we can say king थे। मैं रूरल नहीं बोलूँगी, अजीब अजीब वर्ड्स निकलते हैं मेरे मुँह से, I am really sorry for that. So ये क्या था ना कि इनके में खासियत क्या था कि इन्होंने ना बहुत सारे इंस्क्रिप्शन इंस्क्राइब करवाए थे। जब हम लोग वो वाला चैप्टर पढ़ रहे थे इन द अर्लीस्ट सिटीज़ वाला, तो हम लोगों ने शायद उसी में देखा था ना इंडस वैली सिविलाइजेशन, नो, हम लोग स्टोन एज का चैप्टर पढ़ रहे थे, तो हम लोगों ने उसमें देखा था कि इंस्क्रिप्शन वगैरह क्या चीज़ होती हैं। एंड मैंने उस टाइम पे बताया भी था कि आप आगे जाके चैप्टर नंबर सेवन में ये वाला चैप्टर पढ़ने वाले हो, ये इंस्क्रिप्शन के बारे में पढ़ने वाले हो। तो ये जो अशोका थे ना, he was the first ruler who ever try to take his message to the people through inscription.
मतलब कि ये पहले ऐसे शासक हुआ करते थे अपने टाइम पे in ancient India. He was the first ruler जो कि अपने uh, जो उनके थॉट्स थे उनको इन्होंने इंस्क्राइब करवाया था, ठीक है। किस पे करवाया था? मैंने बताया था ना इंस्क्रिप्शन, जब आप इंस्क्राइब करवाते हो तो वो किस चीज़ पे करवाते हो, आप वो भी मुझे कमेंट में बताओ। If you are watching this video seriously then surely you are able to do this. चलो आगे चलते हैं। अच्छा, उनकी जो लैंग्वेज हुआ करती थी ना वो प्राकृत और ब्राह्मी स्क्रिप्ट हुआ करती थी मेनली। अब बात करते हैं ना एक बहुत ही फेमस इंसिडेंट के बारे में, अशोकास कालिंगा वॉर। आप देखोगे जब अशोका पावर के ऊपर आता है तो आ, इन्हों ये क्या करते हैं ना, इनको आ, हल्की सी इनकी भी वो पॉलिसी होती है, इनका भी मन होता है कि मुझे कंट्रोल करना है, रूथलेसली रूथलेसली नहीं कंट्रोल करना है, बिल्कुल वो रूडिमेंट्री तरीके से नहीं कंट्रोल करना है, बट स्टिल इनको भी कंट्रोल करना है। तो वो क्या करते हैं ना, बातचीत करते हैं, जो बातचीत से मान गया वो तो चलो ठीक है, इनका एरिया हमारे अंडर में आ गया, जो नहीं माना लड़ाई करी। एक बार इन्होंने लड़ाई किया उड़ीसा वाले एरिया में, ठीक है, उड़ीसा वाले एरिया में नहीं, उड़ीसा में ही किया। वहाँ पे उड़ीसा का जो एंशिएंट नेम था वो कालिंगा था, ठीक है। तो वहाँ पे वो कॉन्कर करते हैं, तो but you know he is the first king in the history of the world who give up conquest after winning a war. तो ये क्या करते हैं ना, वहाँ पे वो जीत जाते हैं, मतलब जो कालिंगा वॉर हुआ था, Kalinga was the old name of Odisha, याद रखिएगा। तो वहाँ पे इन्होंने काफ़ी ज़्यादा ज़्यादा वॉर करी। उसके बाद में ये ना जीत गया, एंड जीतने के बाद इनको याद आया यार ये मैंने क्या कर दिया, मतलब एक होता है ना कि काम कर दिया उसके बाद में पछता रहे कि यार ये मुझे नहीं करना चाहिए था, ये बहुत ही गलत हुआ जो भी हुआ, ठीक है। क्यों हुआ, क्यों उन्होंने ऐसा सोचा, क्योंकि आ, ये थे बहुत अच्छे थे, ठीक है, बहुत अच्छे थे। तो इनका वो इंटेंशन नहीं था कि इतने सारे लोगों को मार दो, इतने सारे लोगों को बेघर कर दो, उसके बाद रूल करो, इनका वो वाला मतलब नहीं था। इनको बस सिंपल सा रूल चाहिए था, आप मुझे टैक्सेस देते रहना, ठीक है। बट उसकी वजह से जब ये उड़ीसा का रूरल जो राजा था वहाँ का, वो नहीं माना, तो इनको लड़ाई करनी पड़ी, ठीक है। तो जब लड़ाई करनी पड़ी, ये जीत गए, उसके बाद भी इन्होंने गिव अप कर दिया, बोला कि नहीं मुझे राज वाज नहीं करना, ले जाओ अपना जो एरिया है, ले जाओ, मतलब इंडिया के बाहर से नहीं ले जाओ, मतलब तुम यहाँ पे रूल कर सकते हो। उसके बाद इनको ना बहुत ही गिल्ट फील हुआ, मतलब अंदर से कि यार ये मैंने क्या कर दिया, लाखों लोग मरे थे उस वाले वॉर में। तो वो उसके बाद से अशोका का जो थोड़ा सा इमोशंस था वो देखने को मिला। फिर उसके बाद से अशोका का जो माइंड था ना वो भी चेंज हो गया। एंड you know what, उसके बाद में अशोका अपना धम्म, धम्मा मीन्स अशोका का धर्म, जो वो सोचते हैं, उनके थॉट्स, उनके विचार, उन्होंने ना सब इंस्क्राइब करवाना शुरू कर दिया, ठीक है। क्योंकि you will see कि बहुत सारे उस टाइम पे एनिमल्स को सैक्रिफाइस किए किया गया, स्लेव्स को वहाँ से लेके आया गया, सर्वेंट्स वगैरह को बहुत ही गंदे तरीके से ट्रीट किया गया। उसके बाद से जो फैमिलीज़ थी ना, वो नेबर्स हमेशा आपस में लड़ा वगैरह किया करती थी, जो रिलीजन को लेके कभी लोग लड़ा करते थे। तो उन लोग को लगा, अशोका को लगा कि यार ये सब काम बंद करो, खुश रहो तुम भी, खुश रहो हम भी, आराम से मिलजुल के रहा जाए, लड़ाई वगैरह नहीं करनी है। जो भी बात है सिंपल सा बात बोलो एंड बात मान जाओ, अगर मानने लायक हो तो, नहीं मानने लायक हो तो, तो आपस में ट्रीटी करके सुलझा लो, लेकिन लड़ाई मत कर, मत करो यहाँ पे, लड़ाई नहीं करनी है, हमारे राज में लड़ाई नहीं होगा। तो ये बिल्कुल खिलाफ थे वॉयलेंस के, आप कह सकते हो। तो इन्होंने ना अपना जो धम्म था, धम्म मीन्स क्या, धर्म, जो इनके थॉट्स एंड विचार थे, उन्होंने वो वो प्रोपोगेट करवाए, उन्होंने उसको इंस्क्रिप्शन पे उन्होंने लिखवाया जो भी वो सोचते थे। क्या था वो, लाइक हमें एल्डर्स की रिस्पेक्ट करनी चाहिए, हमें लड़ाई झगड़ा नहीं करनी चाहिए, वो सारी अच्छी अच्छी बातें थी। इन्होंने काफ़ी अपने जो, जो उनका जो धम्म था उसमें उन्होंने इंस्क्राइब करवाया इंस्क्रिप्शन पे, ठीक है। और आप देखोगे कि अशोका ने ना ऐसे कुछ लोगों को भी अपॉइंट किया था जो अभी ऐसा तो नहीं है ना कि सब लोग उस टाइम पे लिटरेट होंगे, सब लोग पढ़े लिखे होंगे, तो ओरली भी ये ट्रांसफ़र हो रहा था, ठीक है, कि अशोका ने ये करवाया है, आप इसे ऐसा करो, उनको हमारे राजा ऐसा है। आप देखोगे ना अशोका अपने आप को प्रियदर्शी कहता है, मैं प्रियदर्शी हूँ। प्रियदर्शी मतलब लोगों को बहुत प्यारा, लोगों का बिल्कुल चहेता, kind of you can say, लोगों को जो बहुत प्यारा होता है। तो इन्होंने क्या किया था, जो अशोका ने क्या किया था ना, बहुत सारे ऑफिशियल्स को अपॉइंट किया था, जो ऑफिशियल्स जगह जगह पे जा कर के ना अशोका के धम्मा के बारे में बताते थे, जिनको एंड उन ऑफिशियल्स को धम्म महात्मा कहा जाता था, ठीक है। उन ऑफिशियल्स को क्या कहा जाता था, धम्म महात्मा। आप देखोगे अशोक ने ना अपने मैसेंजर्स को बहुत दूर दूर तक भेजा है, लाइक सीरिया हो गया, इजिप्ट, ग्रीस एंड श्रीलंका, इतने दूर दूर तक भेजा है। क्यों? अपने आइडियाज़ को प्रोपोगेट करवाने में। एंड ये जो अशोका थे ना वो बुद्धिज़्म से बहुत इन्फ्लुएंस थे, ठीक है। बुद्धिज़्म इनको काफ़ी मतलब प्रभावित you can say थे, काइंड ऑफ प्रभावित होना, वो बुद्धिज़्म से काफ़ी प्रभावित थे। तो आप कह सकते हो ना कि बुद्धिज़्म को वर्ल्ड वाइड स्प्रेड करने में या फिर ऑल ओवर इंडिया में स्प्रेड करने में अशोका जैसे रूलर्स का भी बहुत बड़ा हाथ रहा है, ठीक है। ये था हमारा चैप्टर। एंड ये आप देखोगे जो जो लोग फॉरेस्ट में रहा करते थे ना, मैंने अभी बताया कि बहुत सारे टाइप के लोग रहा करते थे लोग, जो लोग फॉरेस्ट में रहा करते थे लोग, वो एज ए टैक्सेस क्या ही देते होंगे लोग, टिम्बर, हनी, वैक्स, ये सब दिया करते थे लोग, मैंने बताया अभी। तो ये कुछ नेम्स हैं, टिम्बर, हनी, वैक्स, अपने एलिफेंट्स वगैरह प्रोवाइड करना, तो ये आपको नेम वगैरह याद रखना पड़ेगा। एंड एक चीज़ मैं बता देती हूँ यहाँ पे, देखो इस चैप्टर में बेसिकली, वैसे अभी तो ये क्लास सिक्स का है ना, तो उतना कुछ बहुत ही कोई रॉकेट साइंस नहीं लगाना इसमें, बस जाना है बुक को पढ़ना है एक बार अच्छे से एंड थोड़ा सा एनालाइज करके पढ़ना है, क्योंकि हम लोग हिस्ट्री को क्रोनोलॉजिकल वे में पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, तो वो क्रोनोलॉजी टूटनी नहीं चाहिए, ठीक है। तो बुक जाके पढ़ना है। और उसके बाद जो वो मैप मैंने दिखाया था ना, मैप में आप जो जो ये ब्लैक डॉट्स जो थे आपको दिख रहा है पाटलिपुत्र, तक्षशिला एंड उज्जैन, ये होमवर्क है आपका। आपको ये पता करके आना है कि ये तीन, अ, जो ये जगह था ना, इनमें ऐसा क्या खास था, क्योंकि मैंने अभी इस वीडियो में मैं, मैंने बताया है, बट स्टिल बुक पढ़ के आना, उसके बाद कमेंट करना इस पर, ठीक है। जो सीरियस एस्पिरेंट होगा वो ज़रूर कमेंट करेगा, मैं होप करती हूँ ऐसा। एंड ऑफकोर्स यार सर को कांटेक्ट कर लो, बेनिफिट आपका ही होगा। Okay, so thank you, thank you very much, have a good day, bye.